मित्रों आज हम आपको नील परी की कहानी सुनाएंगे एक समय की बात है एक घने जंगल में तरह तरह के पच्छी रहते थे इस जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा तलाब था जिसके चारों और रंग विरंगे फोल खिले थे तलाब के किनारे एक विसाल पेड था जिसकी स खाएं पर धेड सारे घोसले थे इने घोसलों में से एक में रहती थी एक नन्ही नील परी जिसका नाम था नीलू नीलू एक छोटी चिडिया नीली चिडिया थी जिसके पंक नीले आसमान जैसे थे उसकी यांखों में हमेशा एक चमक रहती थी वह बहुत चंचल और खुस मिजास थी नीलू का सबसे बड़ा सपना था कि वह एक दिन आसमान की उचाईयों को छू सके और दूर दूर तक उड़ सके उसे लगता था कि अगर वह उचाईय पर उड़ सके तो पूरे जंगल को एक नए दृष्टिकोर से देख पाएगी नीलू रोज सुबा उठकर अप नीलू तुम इतनी छोटी हो तुम्हारे पंखितने उचाई तक नहीं ले जा पाएंगे लेकिन नीलू के होसले बुलंद थे उसने अपने दोस्तों की बातों पर ध्यान नहीं दिया अपने सपने को पूरा करने के लिए जुट गई एक दिन नीलू ने फैसला किया कि वह उडान की उचाई बढ़ाती गई उसकी मेहनत और लगन से उसके पंक मजबूत होने लगे नीलू ने कभी हार नहीं मानी और थोड़ा दिन बीतता गया उचा उडान करने की कोसिस करती रही एक दिन जब मौसम साप था और आसमान नीला और खुला हुआ था नीलू ने फैस को पार करते हुए उपर और उपर जाती हुई नीलू ने अपने पंक की ताकत पर विश्वास रखा और बिना रुके उड़ती रही जल्द ही नीलू ने देखा कि वह अपने जंगल के सबसे उचे पेड के उपर आ गई है उसे नीचे का जंगल दिखाई दे रहा था ताला की चमक्ती लहरे रंग बिरंगे फूल और उसके दोस्तों के छोटे छोटे घोसले सब कुछ साब दिखाई दे रहा था नीलू का दिल खुसी से जूम उठा उसने सोचा आज मेरा सपना पूरा हो गया नीलू की उड़ां काया अद्भुद्रिष्ट देखकर उसके दोस्त भी आश्यर चकित रह गए उन्हों उन्हें सब समझ में आया कि नीलू की महनत और संकल्प ने उसे इतना उचा उड़ने में मदद की सभी पच्छी उसकी प्रशंशा करने लगे और नीलू के देखकर प्रेणा नेने लगे अब नीलू के दोस्त भी अपने सपनों को पूर करने के लिए मेहनत और समर्पन के साथ काम करें तो कोई भी चीज असंभो नहीं है नीलू ने यह भी सिखाया कि हमें कभी भी अपने दोस्तों की हसी या तानों से निरास नहीं होना चाहिए बलकि अपने दिल की सुननी चाहिए और अपने लच्छों की और पढ़ते रहना चाहिए नीलू की यह कहानी आज भी जंगल के पच्छियों में प्रेणा और उमीद की किरन बनकर जीवित है जब भी कोई पच्छी अपने सपनों को पूरा करने के लिए संगर्स करता है तो उसे नीलू की कहानी याद आती है और वह फिर उड़ने में तयारी करने लग जा करता है